अजमा ले मुझको थोड़ा सा एक खुदा, तेरे बंदा बस बिखरा है मगर अब तक टूटा नहीं। क्योंकि देखो, अगर आप कोई भी, अगर आपको रिजल्ट चाहिए या फिर कोई काम करते हैं तो उसमें थोड़ा टाइम लगता है, क्योंकि आप सभी को पता है सक्सेस का जो असली मजा है वो थोड़ा मेहनत करने के बाद ही आता है। और मेहनत वाले पल में भगवान कहीं ना कहीं आपका परीक्षा लेता है कि आप कितने दूर तक जा सकते हैं, ठीक है। और इधर क्लास को स्टार्ट करूंगा और बोलूंगा जो भी चैनल के ऊपर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन के बेल को दबा दीजिए ताकि पल पल का जो अपडेट है वो आपको मिलता रहे। और इस क्लास का पूरा का पूरा जो पीडीएफ है आप लोग जाकर डाउनलोड कहां से कर सकते हैं, हमेशा की तरह W W dot Successkey98 dot in website से, ठीक है। हालांकि इसका जो लिंक है मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा, ठीक है ना। चलो, और हाँ, UNACADEMY के ऊपर भी आप लोग जाकर वहां फॉलो कर सकते हैं। दो से तीन दिन के अंदर बैंक वाला क्लास भी जो है वो आपका वहां पर स्टार्ट हो जाएगा। और टाइमिंग एक बार आप लोग देख लो अपने क्लास का, लेकिन करंट अफेयर आपको डेली मिलता है वो भी पीडीएफ के साथ। और आज कवर करने वाले हम लोग 24th april के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर कुछ इंपॉर्टेंट तथ्य के साथ, ठीक है। तो सारे करंट अफेयर बहुत इंपॉर्टेंट है, टारगेट यही लेकर चल रहा हूं, बैंक हो या रेलवे हो, आप करंट अफेयर में अच्छा स्कोर कर पाए, क्योंकि करंट अफेयर एक ऐसा टॉपिक है अगर आप इसको डेली फॉलो करते हैं, नोट्स बनाते हैं, रिवीजन करते हैं पीडीएफ के थ्रू, तो आप एग्जाम में कहीं ना कहीं अच्छे स्कोर कर सकते हैं। तो देखते हैं पहला क्वेश्चन हमारे सामने क्या निकल कर आ रहा है 24th april का। जो पहला क्वेश्चन है वो ये है, अन्नू रानी निम्नलिखित में से किस खेल से जुड़ी हुई है? ये आपको बताना है कि जो अन्नू रानी है वो अभी हाल फिलहाल में इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है, ठीक है। तो इनका नाम उठा है और आपको बताना है ये जो गोल्ड मेडल जीता है वो किस गेम में जीती है। तो वो जीती है ऑप्शन नंबर बी, भाला फेंक, यानी इसको बोलते हैं javelin throw. Option number B is the correct answer, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन हमारा हमारे सामने है, निम्नलिखित में से कौन सी टीम संतोष ट्रॉफी 2018-19 की विजेता है? और एग्जाम में कभी-कभी आपसे यह भी पूछता है संतोष ट्रॉफी जो है वो किस गेम से जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो याद रखिएगा जो संतोष ट्रॉफी है वो फुटबॉल से जुड़ा हुआ है। किससे जुड़ा हुआ है? फुटबॉल से। और ये पूछा नहीं जाता, एग्जाम में पूछा भी गया है, बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन आया है कि संतोष ट्रॉफी किस गेम से जो है वो जुड़ा हुआ है, तो वो जुड़ा हुआ है आपका फुटबॉल से। और 18 और 19 का जो फुटबॉल टूर्नामेंट था संतोष ट्रॉफी, वो किसने जीता है? तो वो जीता है आपका सर्विस ने, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन है, भारतीय नौसेना ने हाल ही में इंफाल लॉन्च किया है, यह क्या है यह आपको बताना है। और एक बात, आपको क्वेश्चन का आंसर तो मैं दूंगा ही दूंगा, लेकिन आपका जो पहला प्रश्न है आज 24 अप्रैल का वो ये है, इंडियन नेवी का जो चीफ है ना उनका नाम आपको बताना है। मैंने अक्सर करंट अफेयर में उनका नाम मैं जिक्र बहुत बार कर चुका हूं। ये आज आपका टास्क है ताकि मैं भी जज कर पाऊं कि आप करंट अफेयर सीरियस फॉलो कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। क्वेश्चन क्या है, भारतीय नौसेना ने हाल ही में इंफाल लॉन्च किया है, ये क्या है? आपके सामने चार ऑप्शन है, बट करेक्ट आंसर क्या है हमारा? जो करेक्ट आंसर है वो है हमारा option number A, a guided missile destroyer. ठीक है, आ गाइडेड मिसाइल डिस्ट्रॉयर, ये यानी एक निर्देशित मिसाइल विध्वंस। ठीक है, option number A is the correct answer. चलिए अगला प्रश्न हमारे सामने है, एशियाई चाय गठबंधन जो पांच चाय उगाने वाला और उपभोग करने वाला देशों का एक संघ है, हाल ही में यह कहां लॉन्च किया गया है? ठीक है, ये आपको बताना है। एशियन टी अलायंस, इसको शॉर्ट फॉर्म में क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं हम लोग ATA, which is the union of five tea growing and consuming country have been launched where? कहां पर रिसेंट में इसको लॉन्च किया गया, ये आपको बताना है। तो ये जो लॉन्च किया गया है हाल फिलहाल में, ये लॉन्च किया गया है आपका चाइना में, यानी कि चीन में। और चीन के बारे में जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये भी आपको पता होना चाहिए, इसलिए मैं पर डे क्लास में ये सब आपको एक्स्ट्रा करवाता हूं ताकि एग्जाम के टाइम आपको अलग से ये दोबारा पढ़ना ना पड़े। जो चीन का कैपिटल क्या है वो है बीजिंग, और करेंसी जो वहां इस्तेमाल होती है वो होती है रेनबी, और वहां के जो राष्ट्रपति है वो कौन है, वो है एक्साई जिनपिंग। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न हमारे सामने है, इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंसी यूनिट के कैंसर की तैयारी यानी ICP, economist intelligence unit index of cancer सूचांक की जो लिस्ट है ना, उसमें 19 में भारत का रैंक क्या है, भारत का स्थान क्या है, वो आपको बताना है। तो जो ICP unit index of cancer preparedness, इसमें जो इंडिया का रैंक है वो है आपका 19। क्या रैंक है? 19। अब आपकी माइंड में उठ रहा होगा कि भैया इंडिया का रैंक तो 19 है, बट टॉप पर कौन है भैया? तो जो टॉप पर है वो है ऑस्ट्रेलिया। कौन है? ऑस्ट्रेलिया। और ऑस्ट्रेलिया का जो कैपिटल है वो क्या है? वो है कैनबरा। और वहां का करेंसी, वहां पर मुद्रा क्या इस्तेमाल करते हैं? तो वहां इस्तेमाल करते हैं ऑस्ट्रेलियन डॉलर। और वहां के जो प्रधानमंत्री हैं वो कौन है? Scott Morrison. तो ये सब आपको याद रखना है, और एक महीने अगर फॉलो करते हो ना तो फिर ये याद करने की जरूरत नहीं है, ऑटोमेटिक आपके माइंड में छप जाएगा। ठीक है, चलो अगला प्रश्न हमारे सामने क्या है? अगला प्रश्न हमारे सामने है, वोलोडिमिर जेलेंस्की ने किस देश के राष्ट्रपति चुनाव जीता है? यानी आपको नॉर्मल मोटा मोटी ये बताना है, वोलोडिमिर जेलेंस्की जो है वो किस देश के राष्ट्रपति बना दिए गए हैं? आपके सामने चार ऑप्शन हैं, बट करेक्ट आंसर क्या है आपका? इसका है Ukraine. Option number D is the correct answer. और एक बात याद रखिएगा, ये सब आपको याद रखना है क्योंकि जितने नए प्रधानमंत्री राष्ट्रपति बन रहे हैं ना, एग्जाम में पूछ सकता है, क्योंकि ये सब क्वेश्चन करंट अफेयर के अंडर आता है, बहुत इंपॉर्टेंट होता है और बहुत बार पूछा भी जाता है। और यूक्रेन का जो कैपिटल है वो क्या है? तो वो ये है। और यूक्रेन में जो करेंसी इस्तेमाल होती है ये है। तो ये सब पॉइंट आप लोग याद रखिएगा, याद मत रखिए, डेली अगर आप फॉलो करते हैं तो ये सब ऑटोमेटिक आपको याद हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है? अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत इंडोनेशिया इंफ्रास्ट्रक्चर फोरम यानी I I I M F, F sorry triple I और एफ, इसको शॉर्ट फॉर्म में क्या नाम दिया गया है? ट्रिपल आई एफ, और इसका फुल फॉर्म क्या है? इंडिया इंडोनेशिया इंफ्रास्ट्रक्चर फोरम, जो हाल फिलहाल में ये कहां पर रिसेंटली खोला गया है, यानी ऑर्गेनाइज कहां पर हुआ है, इनोग्रेटेड, ये आपको बताना है। तो ये जो खोला गया है वो खोला गया है जकार्ता में, और सभी को पता है जो जकार्ता है वो इंडोनेशिया का राजधानी है। और इंडोनेशिया में जो मुद्रा, जो करेंसी इस्तेमाल होती है वो क्या होती है? तो वहां पर इस्तेमाल होता है इंडोनेशियन रुपी। और आज का आपका दूसरा प्रश्न क्या है, इंडोनेशिया के प्रेसिडेंट का नाम आपको बताना है, ठीक है। पहला क्वेश्चन आज का क्या था? पहला क्वेश्चन था इंडियन नेवी का चीफ का नाम, और दूसरा इंडोनेशिया का जो प्रेसिडेंट है उनका नाम आपको कमेंट कर कर बताना है। अगला प्रश्न हमारे सामने है कि वर्ल्ड अर्थ डे, विश्व पृथ्वी दिवस कब मनाते हैं? सभी को पता है भैया 22 अप्रैल को मनाया जाता है। लेकिन 19 का जो थीम है, जो विषय है वो क्या है वर्ल्ड अर्थ डे का? तो वो है आपका option number 4, protect our species, यानी हमारी प्रजातियों की रक्षा करे। ये है इस बार का थीम 2019 का वर्ल्ड अर्थ डे का, यानी विश्व पृथ्वी दिवस का। तो ये याद रखिएगा, एग्जाम में दो, दो क्वेश्चन बनते हैं आपके इस क्वेश्चन से। एक तो बनता है कि वर्ल्ड अर्थ डे कब मनाया जाता है, तो आपका आंसर होगा 22 अप्रैल। और वर्ल्ड अर्थ डे का जो थीम है, जो विषय है 19 का, वो क्या है, तो आपका आंसर होना चाहिए protect our species, that means हमारी प्रजातियों की रक्षा करें, ठीक है। So option number 4 is the correct answer. अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, जेरी कॉब जो है उनका हाल फिलहाल में निधन हो गया है, हैज डाइड रिसेंटली, वो क्या थे, वो क्या थी, ये आपको बताना है। जो जेरी कॉब है उनका हाल फिलहाल में निधन हो गया, वो क्या थी? तो जो जेरी कॉब है वो एस्ट्रोनॉट थी। क्या थी? अंतरिक्ष यात्री, यानी option number A is the correct answer. अगला प्रश्न हमारे सामने है, India has rebuild छोयाफेल कुंडलिंग मठ का जो है वो पुनर्निर्माण किया है, वो कहां पर किया गया है और ये चीज है क्या, मैं आपको पहले बताऊंगा। तो लेकिन इसका जो रीबिल्ड किया गया है, फिर से बनाया गया है, वो कहां बनाया गया है, तो वो बनाया गया है आपका नेपाल में। और नेपाल से इंपॉर्टेंट तथ्य क्या है, वहां के जो प्रधानमंत्री है वो कौन है, खड्गा प्रसाद ओली, सभी को पता है, मैंने आपको बहुत बार करवाया भी है। और जो राजधानी है नेपाल का वो काठमांडू है, ये सभी को पता है। और मुद्रा मैंने नहीं लिखा है, ये नॉर्मल सा क्वेश्चन है। वहां पर जो मुद्रा इस्तेमाल होती है वो होती है नेपाली रुपीज, राइट। लेकिन अब आपके माइंड में आता है भैया ये चीज बनाया गया ये है क्या, ये किस प्रकार का मठ है। तो मैं आपको बता दूं इस मठ के अंदर क्या होगा। एक्चुअल में इसका जो स्टेब्लिश हुआ था ना, ये 1946 में ही कर दिया गया था, ठीक है ना। लेकिन इसको दोबारा इस मठ को बनाया गया है फिर से। और ये मठ के अंदर है क्या, आपको मैं पहले ये बता दूं, जितना भी अपना कल्चर है, अपना सोशल है, आर्ट है, पेंटिंग है, ये सब चीज को वहां पर दर्शाया जाएगा। मोटा मोटी बोल सकते हो एक प्रकार का ऐसा मठ है जहां पर अपना जो संस्कार है, जो कल्चर है, या फिर जो आर्ट है, पेंटिंग है, जो सोशल है, जो अच्छे काम है, जो वर्ल्ड हेरिटेज है, वो सब चीज को वहां पर दिखाया जाएगा, ठीक है। तो I think आपका इस क्वेश्चन से जो डाउट है वो क्लियर हो गया होगा। चलिए अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है, एशिया बैडमिंटन चैंपियनशिप 2019 की मेजबानी कौन सा देश कर रहा है? Which country is hosting the Asia badminton championship 2019? तो सही आंसर क्या है, वो है आपका चीन, यानी चाइना। और चाइना के बारे में मैं आपको हजार बार बता चुका हूं, तथ्य रिलेटेड आप भी देख लीजिएगा, ठीक है। यहां पर China capital Beijing, China currency renminbi और चाइना का जो प्रेसिडेंट है एक्साई जिनपिंग। चलो अगला प्रश्न हमारे सामने क्या है, हाल ही में तोते की दुनिया की सबसे तेज प्रजाति में रिकॉर्ड ब्रेकिंग ब्रीडिंग सीजन हुई है, वो किस देश में हुई है? रिसेंटली द वर्ल्ड फास्टेस्ट, यहां पर स्पेलिंग गलती है, इसको आप सही कर लीजिएगा, यहां होगा fastest. Species of parrot has had a record breaking breeding season in New Zealand में। कहां पर? न्यूजीलैंड में। यानी यहां पर बोल सकते हो रिप्रोड्यूस बोल सकते हो, यानी बनाना, जन्म लेना, प्रजनन बोलते हैं ना, प्रजनन, ठीक है। हिंदी में क्या बोलते हैं ब्रीडिंग को? हिंदी में ब्रीडिंग को बोलते हैं प्रजनन, ठीक है, याद रखिएगा। तो ये कहां पर हुई है तो, तो, तो पैरोट को लेकर? तो ये हुई है आपका न्यूजीलैंड में। और न्यूजीलैंड का जो कैपिटल है, जो राजधानी है वो क्या है? वो वेलिंगटन है। और वहां पर जो करेंसी इस्तेमाल की जाती है, मुद्रा, वो की जाती है न्यूजीलैंड डॉलर। तो ये थे आपके, और नहीं एक क्वेश्चन और है, ऑल राइट, अगला क्वेश्चन जो लास्ट क्वेश्चन है हमारा आज का, वो ये है, Cleveland International Hall of Fame में शामिल होने वाला भारतीय अमेरिकी प्रोफेसर का नाम बताइए। अच्छा, ऑलराइट, इंडियन अमेरिकन प्रोफेसर है जिनको हाल फिलहाल में शामिल कर लिया गया है Cleveland International Hall of Fame में, उनका नाम क्या है? जो इंडियन अमेरिकन प्रोफेसर है, याद रखिएगा, तो वो है option number A Shri Srinath. Option number A is the correct answer. तो ये थे आपके इंपॉर्टेंट करंट अफेयर 24 अप्रैल के, जो आपको डेली सुबह में साढ़े चार बजे ये क्लास मिलता ही मिलता है। और इस क्लास का सारा का सारा पीडीएफ आप लोग जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा रिवीजन के लिए Successkey98.in वेबसाइट से। हालांकि इसका लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा। और जो बच्चे भी, जो भी मेरे भाई बहन टेलीग्राम में नहीं जुड़े हैं, टेलीग्राम से भी जुड़ सकते हैं, उसका भी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो जितने भी मेरे भाई बहन देख रहे हैं सभी को बहुत बहुत गुड मॉर्निंग। और अपने साथ साथ अपने मम्मी पापा का ख्याल रखिएगा, जैसे मैं बोलता हूं हमेशा। चलिए, गुड गुड मॉर्निंग एवरीवन।